तो आज मैं आपको एक ऐसी औषधि से परिचय कराऊंगा जिस औषधि का नाम है आत्मगुप्ता। इसको आप आत्मगुप्ता या कौच बीज के नाम से जानते हैं और हमारी भाषा में इसको ट्वांगस बोलते हैं। ये दो प्रकार की होती है, एक तो वन्य और एक बागवानी। जो बागवानी होता है उसका तो साग बनाकर भी खाया जा सकता है, लेकिन ये है जंगली कौच। इसमें रेशे होते हैं जो अगर आप इनकी फलियों को पकड़ेंगे तो इसमें खुजली पैदा होगी। ये ट्वांगस है, इसको कौच बीज बोला जाता है। इसका प्रयोग आपको शोधन करने के पश्चात ही करना चाहिए। इनका बहुत अच्छा प्रयोग है। मैं बता दूं, पहले आपको इनकी फली दिखा दूं। ये है वो फली, आप देख सकते हैं। मैं हाथ नहीं लगाऊंगा वरना खुजली पैदा हो सकती है। ये है कौच बीज और ये बहुत अच्छा काम करती है कामोद्दीपन के लिए, अर्थात ये कामोद्दीपन है और ये वाजीकरण और कामोद्दीपन है। इसका प्रयोग करने से पुरुषों के सभी बीमारियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, ये सभी प्रकार के पुरुष रोग में गुणकारी है। ये देख लीजिए, ये इसकी फली है, आपको मैं दिखा दूं, ये है वो फली। तो ये सभी प्रकार के पुरुष रोगों को ये हरने वाली होती हैं। इसका प्रयोग आप इसको पाक बना करके, चूरन बना करके कर सकते हैं। पाक और चूरन बना करके इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो ये सभी प्रकार के पुरुष रोग में लाभकारी है। जो हमारे नौजवान भाई बचपन की गलतियों के कारण अपनी शक्ति खो चुके हैं, जिससे वैवाहिक जीवन दुखमय बन गया है, तो वे कौच पाक का प्रयोग करें, कौच चूरन का प्रयोग करें, या फिर जिनका पुरुष इंद्री जिनकी पतली हो गई है, नस नाड़ियाँ दिखाई देती हैं, उसमें इसका तेल बना करके प्रयोग करेंगे तो बहुत ज़्यादा गुणकारी होगा। तेल कैसे बनाएंगे आप? अकरकरा, असगंध और इस कौच बीजों को लेकर के आप सरसों के तेल में पकाइएगा और पकने पर जब तेल मात्र शेष रह जाए तो उतार करके पुरुष अपनी अगर इंद्रियों पर रोज़ाना मालिश करते हैं तो ये सभी रोग हर लेती है और पुरुषों को ज़बरदस्त घोड़े जैसी ताकत प्रदान करती है। ये बहुत ही गुणकारी है। सभी प्रकार के पुरुष रोगों में, चाहे वह धातु क्षीणता हो या हमारी माताओं बहनों में लिकोरिया की शिकायत हो, सबको ये हर देती है। ये आत्मगुप्ता, ये कौच बीज के ज़बरदस्त फ़ायदे मैं आपको फिर से दिखा दूँ इनकी फलियों को। ये है उनकी फली, ये देख सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त औषधि है, लेकिन ये जितनी गुणकारी है उतनी ही घातक है। आप इनका प्रयोग बड़ी सावधानी से करिएगा और शोधन करने के पश्चात ही इनका प्रयोग करना है, बगैर शोधन के इनका प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि ये कौंच बीज से बहुत ज़्यादा खुजली पैदा होती है। दोस्तों, इसका प्रयोग बात रोग में भी किया जा सकता है। किसी प्रकार का बात रोग हो, साइटिका, घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, कुलंग बात, इनके बीजों को ले लीजिए और संभाग आप देवदारू, हल्दी और दारू हल्दी, इनको मिला करके तेल बनाइएगा और उन तेल को अगर मालिश करते हैं अपनी, तो सभी प्रकार के Gathiya बात में और सभी प्रकार के बात रोगों में ये बहुत ज़्यादा लाभकारी है। तो पुरुषों के सभी रोग, स्त्रियों के सभी रोग और वात रोग को ये नष्ट करने वाला पौधा है कौंच बीज।